हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सभी जानते हैं कि मैं नए नए तरीके की चीज़ें लेकर आती हूँ आप सबके बीच में और नए नए कुछ ज्ञान की बातें अगर मुझे पता होती है या मुझे कभी याद आती है जो मैंने बचपन में किए थे या मैंने कभी भी कोई काम किया है तो मुझे कभी भी याद आता है तो मैं आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करती हूँ। क्योंकि ये मेरी आदत और मेरी खासियत दोनों है। क्योंकि ज्ञान बांटने से ही बँटता है और मिलता है। क्योंकि किसी ने मुझे बहुत पहले जब मैं पाँचवीं में पढ़ती थी तब मुझे किसी ने बहुत अच्छा ज्ञान दिया था। क्योंकि वो बहुत ही शिक्षित थे और बैंक में नौकरी करते थे, यानी वो जॉब करते थे। मेरे अंकल थे वो, ख़ास मेरे अंकल थे, इसलिए बहुत अच्छे इंसान थे वो और सबको एक ही राय दिया करते थे कि अच्छे से रहो और हमेशा हर चीज़ वो रखो अपने पास में जो आपको कभी भी किसी के सामने शर्मिंदगी ना महसूस हो। तो उन्होंने मुझे पाँचवीं क्लास में ही डांटा था बहुत ज़्यादा, क्योंकि उन्होंने मुझे ये बोला, मैं मॉम के साथ अपने बैंक गई तो वहाँ मैंने बैंक में चेक भरने का जब आया तो मुझे थोड़ा थोड़ा आता था। तो उसके पहले मेरे पास कभी मुझे ऐसा महसूस नहीं हुआ कि मैं खुद भरूँ, क्योंकि उतनी पढ़ाई हुई नहीं रहती पाँचवीं क्लास में हम बहुत छोटे होते हैं। लेकिन उन्होंने एक चीज़ बोला कि मुझे अपने पास बुलाए और उन्होंने मुझे बोला कि आप क्या कर रहे हो? मैंने कहा, मैं पाँचवीं क्लास कर रही हूँ अंकल। तो उन्होंने बोला, बेटा आप पाँचवीं क्लास कर रहे हो ना तो आपको कभी भी किसी के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है। तो उनके आजू बाजू में जो बैठे हुए थे, जो प्रबंधक थे और भी बाकी जो बैंक के काउंटर में जो भी लोग थे तो उन्होंने बोला, अरे छोटी बच्ची क्या करना है? भर दो, बाद में देखा जाएगा जब थोड़ी बड़ी होगी तो। तो उन्होंने सीधा बोला उन्हें, आज मैं इसकी मदद कर तो दूँ लेकिन बता तो दूँ, लेकिन आगे ये क्या करेगी? फिर सबसे रिक्वेस्ट करेगी, सर मेरा कर दीजिए, भैया मेरा कर दीजिए, अंकल मेरा कर दीजिए। तो ऐसी इसको शिक्षा दूँ जो कि ये खुद भी ले और दूसरों को भी बांटे। फिर मैंने क्या किया, उनसे सीखा। मैंने कहा, कैसे करें अंकल? तो उन्होंने मुझे एक एक अक्षर एक एक चीज़ मुझे उन्होंने समझाया, बेटा ऐसे फॉर्म भरते हैं, ऐसे करते हैं, वैसे करते हैं। फिर उन्होंने मुझे बताया और फिर मैंने उस काम को बड़े खूबी से किया और मैं सक्सेस हो गई। कुछ दिन बाद में मैं बैंक गई फिर दोबारा और मैंने फॉर्म को अपने आप से भरा और तिबारा गई, चौबारा गई, पचार, ऐसी ज़िंदगी चलती रही। और एक दिन जब मैं टेंथ क्लास में पढ़ रही थी तो एक छोटी सी लड़की, जबकि मैं पाँचवीं में थी तो वो लड़की भी पाँचवीं में ही पढ़ रही थी। खासियत और किस्मत की बात तो ये है दोस्तों, क्योंकि वो भी आई बैंक में अपनी माँ के साथ, लेकिन उसको ज्ञान नहीं था कि फॉर्म कैसे भरते हैं। यहाँ तक कि उसको बहुत पढ़ाई में थोड़ी कमज़ोर थी, लेकिन मुझे वो पल याद आ गए जब मेरे अंकल ने मुझे डांट के सिखाया था। जब मेरे दिमाग में आया कि जब अंकल ने मुझे डांट के सिखाया तो मैं क्यों ना सिखाऊं किसी को, क्योंकि आज अंकल ने मुझे सहारा दिया तो मैं भी किसी का सहारा क्यों ना बनूं। तो इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगा। और फिर मैंने उस लड़की को अपने पास बुलाया, उसने बोला, दीदी आप खुद फॉर्म भर दो।
मैंने कहा, छुटकी, आज तो मैं फॉर्म भर देती हूँ, लेकिन आगे क्या करोगे आप? फिर किसी ना किसी से करोगे। तो उसने बोला, मैं आगे फिर देख लेंगे। मैंने कहा, देख नहीं लेंगे, कर लेंगे, दृढ़ निश्चितता के साथ कर लेंगे, बहुत ज़रूरी है आपको ये करना। तो उसे मैंने एक एक अक्षर जैसे अंकल ने मुझे सिखाया था वैसे मैंने उसे सिखाया और मैंने उसे फ़ोटो खींच करके उसको बोला कि अपने मोबाइल में रख लो। तो उसने बोला, दीदी मेरे पास मोबाइल नहीं है। तो मैंने बोला, ठीक है, आप एक काम करो, जीरोक्स कॉपी ले लो इसकी और आप इसकी पहले जीरोक्स कॉपी करा लो। तो उसने बोला हाँ वो करा सकते हैं। मैंने कहा, आप जीरोक्स कॉपी करा के अपने पास रख लो इसे, आप घर में जाना और यहाँ से कुछ पन्ने हैं वो पेपर ले लो और तीन चार बार उसी फॉर्म को आप भरो जिससे पैसा विड्रॉल कर सकते हैं या जमा कर सकते हैं। ये फॉर्म आप ले के जाओ और आराम से करो। तो उस लड़की ने भी वही काम किया जो मैंने किया था। और उसके बाद में वो लड़की फॉर्म लेके गई और फिर उसने चेक्स अपना जैसे उसने जीरोक्स रखा था वैसे ही कंटिन्यू उसने उसी से प्रोसीजर को अपनाया। और एक दिन मुझे बैंक में वो, जब मैं कि ग्रेजुएशन कर रही थी तो वो लड़की मुझे टकरा गई। तो उसने बोला, दीदी आपने मुझे पहचाना? मैंने कहा नहीं। तो उसने बोला, आप उस दिन मिले थे? मैंने कहा किस दिन? उसने बोला काफ़ी समय हो गया। मैंने कहा मुझे याद नहीं है। तो उसने बोला सालों हो गए दीदी, मैंने आपकी वजह से सीख लिया। मैंने कहा क्या सीखा? उसने बोला दीदी फॉर्म भरना। मैंने कहा वाह क्या बात है, आप मुझे मिले। तो ये सीख ऐसे अंकल ने मुझे दिया कि आज मैं कितना भी बांटूं लेकिन मेरे पास वो ज़िंदगी भर रहेगा, यहाँ तक कि मेरे मरते दम तक, क्योंकि ज्ञान हमेशा बांटने से बढ़ता। और मेरे मरने के बाद में भी जो लोग आते रहेंगे, जो लोग उस लड़की से सीखेंगे फिर उसके बच्चे सीखेंगे या उसके उसने किसी और को सिखाया, तो ऐसे करके आगे ये प्रक्रिया चलती रहती है। तो इसलिए अगर आपके पास कोई अच्छी चीज़ है तो आप उसे ज्ञान ज़रूर दीजिए। दोस्तों मैं इसलिए आपको समझा रही हूँ क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं, बैंक में पेन ले जाना भूल जाते हैं। सही सोचा आपने दोस्तों और सही समझा। ये पेन ये मात्र पंद्रह रुपये या दस रुपये या पाँच रुपये या तीन रुपये या दो रुपये की पेन आती है दोस्तों, लेकिन हम इसे भूल जाते हैं और इसके चक्कर में हमें कितना मांगना पड़ता है कटोरा ले ले के, वो तो हम ही समझते हैं, हम ही जानते हैं, हमारा दिल ही जानता है। एक बार ऐसा ही मेरे साथ हादसा हुआ, एक अंकल थे जो कि वो रिटायर्ड थे पुलिस, वो वहाँ पे मौजूद थे। मैं सबसे पेन मांग रही थी क्योंकि भूल गई थी पेन, और वहाँ पे एक ही पेन टंगा रहता था हमेशा बैंकों में। आप कभी भी गए होंगे तो देखे होंगे कि बैंकों में पेन टंगा रहता है। तो उन्होंने बोला आप कैसे कर रहे हो, तो आप क्यों कर रहे हो, आप मत करो, आप किसी काम की नहीं हो। मैंने कहा नहीं अंकल, मैं तो मतलब मुझे फॉर्म भरना आता है, सिर्फ पेन नहीं है। बोले जिस लड़की को फॉर्म भरना आता उस लड़की को पेन भी साथ रखना चाहिए। अगर मैं पुलिस में हूँ तो इसका मतलब मुझे किसी की सहायता भी करनी चाहिए। उन्होंने मुझे ऐसे डांट करके और फिर उसके बाद उन्होंने मुझे नर्मता से प्रेम से समझाया और वो समझ में दिमाग में ऐसा घुसा कि आज तक मैं पेन लेके हर जगह घूमा करती हूँ। यहाँ तक कि मैं कहीं टॉयलेट में, बाथरूम में, ट्रेन में सफ़र कहीं भी करती हूँ, लेकिन पेन लेके कभी नहीं भूलती और पेन हमेशा साथ में रखती हूँ, क्योंकि वो ज्ञान मेरी ज़िंदगी का मकसद बन गया। और दोस्तों, आपने ये भी देखा है, ये है पाँच रुपये। जी हाँ दोस्तों कभी कभी ऑटो वाले पाँच रुपये के चक्कर में आपको कितने दस पंद्रह मिनट आपको वर्किंग के लिए आपको खड़ा करना पड़ता है, फिर ऑटो का मीटर बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है। और ये एक रुपया, लोग कहते हैं एक रुपये में क्या उखाड़ लोगे या एक रुपये में क्या कर लोगे, लेकिन दोस्तों एक रुपये कभी कभी अगर आपके पास एक रुपये नहीं है तो ऑटो वालों कभी कभी छोड़ देते लेकिन वो शर्मिंदगी महसूस होती है। लेकिन हमें फिर वहाँ पे कहना पड़ता है, हमारे पास एक रुपया नहीं है भैया, आप बाद में ले लेना। क्यों ले लेना भैया? क्या उसने मेहनत नहीं किया है? क्या हमारा मेहनत का पैसा नहीं है जो कि वो हमें ना दें? तो इसलिए मैं उनसे भी एक रुपया हमेशा लेती हूँ और हमेशा उनको देती हूँ। तो इसलिए एक रुपये और ये रहा दो रुपये तो दो रुपये, एक रुपये और ये जितनी भी चिल्लर होती है आप उसे अपने पास जमा करें। और जब ये करेंसी अगर बंद होने लगे तो आप सीधे बैंक में जाएँ अपने, जो आपका अकाउंट नंबर है। जी हाँ दोस्तों, आपका अकाउंट नंबर यानी खाता, उस खाते में, अपने खाते में जो कि आपके नाम से है, उसमें आप इसको डालें, डिपॉजिट करें। उसके बाद में आप वहाँ से करेंसी आप या पैसा आप वहाँ से ले सकते हैं, आपको वो दे देंगे, आपको कुछ नहीं कहेंगे। तो इसलिए दोस्तों ज्ञान बांटिए और पेन और ये किसी को फॉर्म भरना बैंकों का, कोई बेचारा अगर चक्कर काट रहा है, अगर थोड़ा बहुत, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग होते हैं जो बुज़ुर्ग हो जाते हैं उनको थोड़ा सा नहीं आता है या उनके हाथ कांपते तो ऐसे कोई बात नहीं है। लेकिन दोस्तों जिनको थोड़ा बहुत अगर वो आपसे छोटे हैं तो ये ना सोचे वो छोटे बच्चे हैं तो क्या कर लेंगे, नहीं, उनको भी डांट के प्रेम से जैसे वो समझते हैं वैसे उनको समझाएं। आपकी ये जिम्मेदारी है, आप इस जिम्मेदारी को ज़रूर अपनाएं। अगर किसी के पास छुट्टे पैसा नहीं है और आपके पास है तो आप ये ना सोचे कि हमारा फ़ायदा इसमें क्या है, लेकिन आप उसे दीजिए तो आपको बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों। इसी के साथ दोस्तों वीडियो को एंड करती हूँ। अगर आपको मेरा ये ज्ञान अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक कर दो, अगर बुरा लगा हो तो डिसलाइक मत करना, क्योंकि मैंने कोई बुरी बात तो बोली नहीं है, तो इसलिए आपको डिसलाइक करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी तो आप खुद ही समझदार हैं, क्योंकि इंडिया के लोग तो हमारे जीरो से उठते हैं, तो समझदार ना हुए तो ज़िंदगी में कुछ आगे कर ही नहीं सकते। तो इसलिए इंडिया वाले वेरी गुड। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, कोरोना है तो हैप्पी कोरोना, और कोरोना के साथ घर में रहिए और बाहर मत निकलिए, क्योंकि अगर आप कोरोना लेने जाएंगे तो कोरोना अपने आप चलाएगा। तो इससे अच्छा ना आप रिश्तेदार कोरोना को बुलाएं, ना उनके साथ कहीं जाएं। तो ये रिश्तेदार को करिए लात मार के बाहर, तो आप रहिए घर के अंदर, तो आपके घर में चाय पानी दूध दही सब बचेगा, क्योंकि कोरोना को हमें कुछ नहीं खिलाना है, नाश्ता भी नहीं पूछना। लोग कहते हैं ना इंडिया वाले मेहमान होते हैं, मेहमान नवाजी ज़्यादा अच्छे से करते हैं। भाई हमें सबके साथ मेहमान नवाजी ज़रूरी है, लेकिन ये कोरोना के साथ हमारी ज़रूरत नहीं है, इसलिए लात मार के उसको बाहर करिए। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय।